वहीं किसानों के समर्थक हैं Yogendra Yadav. Yogendra Yadav कह रहे हैं कि आंदोलन अभी खत्म नहीं हुआ है, संघर्ष अभी जारी है और आगे भी रहेगा।
किसान आंदोलन को एक साल हो गया। इस वक्त मैं Ghazipur Border पर हूं और मेरे साथ Yogendra Yadav जी हैं। योगेंद्र जी, आज एक साल पूरा हो गया है, क्या कहेंगे सबसे?
आज संविधान दिवस है। पिछले साल संविधान दिवस को हमने चुना था ताकि इस देश का अन्नदाता इस देश के संविधान में दिए गए अपने अधिकार हासिल कर सके। आज एक साल बाद मैं कह सकता हूं कि पिछले एक साल में इस संविधान की रक्षा और अन्नदाता की रक्षा के लिए जो अभूतपूर्व काम हुआ है वो पिछले सत्तर साल में नहीं हुआ। संघर्ष का एक साल, संकल्प का एक साल और अंततः सफलता का एक साल। इसलिए आज जश्न मनाने का दिन है और साथ ही आने वाली जंग के लिए जज्बा दिखाने का भी दिन है।
सर, संयुक्त किसान मोर्चा के साथ पहले कई बैठक हुई, लेकिन इस बार बिना बैठक के ये फैसला लिया गया कि तीन कृषि कानूनों को वापस लिया जाएगा, तो इसकी टाइमिंग पे भी सवाल खड़े हो रहे हैं।
कायदा तो यही कहता था जिससे ग्यारह बार आप बात कर सके हो, अगर कुछ देना है तो बारहवीं बार बात कर लो, पर प्रधानमंत्री कायदे से ऊपर हैं तो कोई बात नहीं, उन्होंने घोषणा कर दी। हमें समस्या ये नहीं है कि हमारे सामने बैठ के की या नहीं की, अहम हमारा सवाल नहीं है। हमारा सवाल सिर्फ इतना है कि हमने जो सारी मांगे की थी उनमें से काफी मांगे प्रधानमंत्री भूल गए। हमने कहा था प्रधानमंत्री जी ये जो जबरदस्ती आप जो गिफ्ट दे रहे हो ये तो आप वापस ले लो। टाइम लगा पर चलो उन्होंने वापस ले ली, हम स्वागत करते हैं। और हमने कहा था जी इसके बदले आप हमें वो गिफ्ट दे दो जो हम अपने मुंह से मांग रहे हैं, जो आपने भी अपने मुंह से 2011 में नरेंद्र मोदी जी ने भी मांगी थी, यानी कि Msp का कानूनी अधिकार दीजिए। प्रधानमंत्री दूसरी बात भूल गए हैं, कोई बात नहीं, हमने उन्हें चिट्ठी में याद दिला दिया है, वो भले ही भूल जाएंगे, हम नहीं भूलेंगे, वो भले ही उठ जाएं।
तो बिना Msp के इसकी वापसी नहीं होगी आंदोलन की, जब तक कानून नहीं बनेगा Msp पे।
मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, Msp का सवाल इस देश के करोड़ों किसानों के लिए अस्तित्व का सवाल है, ये इस देश के अन्नदाता के पेट का सवाल है। इस सवाल पे संघर्ष हम छोड़ नहीं सकते। संघर्ष का स्वरूप क्या होगा उस पे बाद में चर्चा की जा सकती है। कल संयुक्त किसान मोर्चा मिलेगा, संयुक्त किसान मोर्चा इसका फैसला करेगा। लेकिन एक बात स्पष्ट है, Msp के सवाल को हम ना भूलेंगे न छोड़ेंगे, संघर्ष इस पे आगे बढ़ेगा।
तो तमाम किसान नेता यही कह रहे हैं कि Msp के कानून का जो मुद्दा है वो सबसे बड़ा मुद्दा है, अन्नदाता के पेट से जुड़ा हुआ मुद्दा है और जब तक सरकार इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठाती ये किसान आंदोलन वापस नहीं होगा।
ABP news आपको रखे आगे।